खबारों में अगनी मिसाइल की बार बार और सफलता और उसके परीक्षण में हो रही देरी की काफी चर्चा हुई थी अंतरिक्ष विग्यान के शेत्र में ऐसी देरियां होती ही रहती हैं लेकिन देश ये बात समझने को तैयार नहीं था अपनी समझ से आएं हमें खुद ही सुलजानी थी लोग अपने अपने ढंग से देरी का मतलब निकाल रहे थे अमूल के एक विग्यापन में तो हसी हसी में यहां तक सुझाब दे डाला गया कि अगनी को चलाने के लिए उन्हें अमूल मक्षन का इस्तेमाल इंधन की तौर पर करना चाहिए परिक्षण में देर होने के कारण अकपार हाथ दो कर हमारे पीछे पड़े थे और बार-बार की औस फलता से मेरे दल का मनोबल तूट चुका था मुझे वे अनेक अफसर याद आये जब हमारे दल के नेताओं ने हमारा मनोबल बढ़ाया था मैंने सोचा कि क्यो ना मैं भी ऐसा ही कुछ करूँ मैंने एक सभा आयोजित करके अपने दल के 2000 सदस्यों को संबोधित किया हमें एक महान अफसर दिया गया है सभी बड़े अफसरों के साथ बड़ी चुनोतियां भी जुड़ी होती है हम हिम्मत नहीं हार सकते हमारे देश को हमसे कम से कम इतना तो मिलना ही चाहिए मैं बात खत्म कर ही रहा था कि अनायास मेरे मूँ से निकला मैं वादा करता हूँ कि अगले परीक्षण में अगनी का प्रेक्षपन सफल रहेगा मेरा दल अच्छानक उर्जा से भर उठा नए जोश से भर कर मेरे दल ने जबर्दस्त इच्छा शक्ती दिखाते हुए बड़ी लगन से काम किया आखिर प्रेक्षपन की तारीक 22 मई 1989 तै हुई सेना के जनरल और रक्षा मंत्री जैसे गर्मान ने व्यक्ती प्रेक्षपन देखने आए प्रेक्षपन से पहली रात हम पूर्णिमा की चान्दी में दमकते समुद्र तर पर सेर के लिए गए गरजती लहरे चक्टानों से टकरा रही थी हम सभी के मन में ये प्रश्न घुमर रहा था कि क्या कल अगनी का प्रेक्षपन सफल रहेगा लेकिन इस बारे में कोई भी कुछ बोलना नहीं चाहता था आखिर रक्षा मंत्री ने चुप्पी तोड़ी और मुझसे पूछा कलाम कल हमें अगनी की सफलता की खुशी कैसे मनानी चाहिए तुम्हारी क्या इच्छा है प्रेश्न सरल था लेकिन मैं तुरंद उसका उत्तर नहीं दे पाया सोचने लगा कि मुझे क्या चाहिए मेरे पास क्या नहीं था और तभी मुझे एक खयाल आया मैंने कहा हमें अपने शोध केंद्र में एक लाख पौधे रोपने है रक्षा मंत्री का चहरा चमक उठा उन्होंने गदगद होकर भविश्यवानी की अगनी की सफलता के लिए धर्ती माता तुम्हें आशिरवाद देगी कल हमें सफलता जरूर मिलेगी अगले दिन सुभा साथ बच कर दस मिनट पर अगनी का प्रेक्षपन हुआ एक तम बादह रहित और तुटी हीन ये बिलकुल ऐसा ही था जैसे कोई बुरे सपने के बाद जागे और पाए कि उजवल सवेरा उसका स्वागत कर रहा है विभिन कारे केंद्रों पर पांच वर्षों तक लगातार चले काम का अच्छा परेणा मिला था कल 600 सेकिंड के सुन्दर उडान ने हमारी सारी धकान को पोच डाला बर्षों की मेहनत की ये अद्भुत परिणिती सामने आई थी ये मेरे जीवन के महानतम शणों में से एक था और हमेशा रहेगा